Hey guys welcome back to my channel. तो गाइस न्यू ईयर आने वाला है तो मैंने सोचा क्यों ना अपने कमरे को रिक्रिएट किया जाए और अपने कमरे में पेंट किया जाए। तो गाइस आज मैं अपने कमरे को चेंज करने वाली हूँ। तो गाइस मैं सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं इस कमरे की हालत, कि इस कमरे की हालत क्या हो रही है और दीवार भी बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। तो चलो जल्दी से इसको शुरू करते हैं करना रिक्रिएट। तो सबसे पहले मैंने कपड़े यहाँ पे चेंज कर लिए हैं और मैं मार्केट से जाकर थोड़ा सामान भी लेके आने वाली हूँ। तो उससे पहले हम थोड़ा सामान को सेटल कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे जो भी एक्स्ट्रा सामान था सारा अपना हटा लिया है रूम में से, जिससे कि बाद में उस पर पेंट ना गिरे। सो गाइज़ मेरे कमरे का जो वॉल पेंट था वो बहुत ज़्यादा खराब आ रहा था, इसकी वजह से लाइट रिफ्लेक्शन भी काफ़ी ज़्यादा लो आ रहा था। तो इसलिए मैंने सोचा है कि मैं आज इसे ही पूरे करने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे जितना ही मेरे अलमारी का सामान था वो निकाल के मैंने बेड पर रख दिया है, क्योंकि मैं सारा जो सामान है अपना बेड पर निकाल के रख रही हूँ। तो इसके बाद ये जो हमारी अलमारी है ये पूरी खाली हो चुकी है। तो उसके बाद बारी आती है इन फ्रेम्स की। तो धीरे धीरे मैंने सारे फ्रेम्स को भी नीचे निकाल लिया है। तो उसके बाद हमारा ये खाली हो चुका है। सो गाइज़ आप देख सकते हैं मैं इस कॉर्नर पे अपनी वीडियो शूट करती हूँ और ये दीवार भी ज़्यादा खराब हो चुकी है और इस ग्रे कलर के चक्कर में भी मेरी जो वीडियो का रिफ्लेक्शन है वो अच्छा नहीं आता है। तो इसलिए मैंने इस पूरे को जल्दी से खाली कर लिया है। अब इतना होने के बाद गाइज़ मैं यहाँ पे सीढ़ी लगा रही हूँ। सीढ़ी से ऊपर सारा सामान निकाल लेते हैं क्योंकि चेयर पर तो शायद फिसल जाती चेयर। तो चलो अब जल्दी से इसको शुरू करते हैं करना। तो सबसे पहले मैंने सारा सामान था वो अच्छी तरह से ढक दिया है। जो मेरी पुरानी चादर पड़ी थी वो मैंने इसके ऊपर लगा दी है पूरे पे। तो गाइज़ मैं ये मार्केट से सारा सामान लेके आ चुकी हूँ। तो सबसे पहले मैंने ये प्राइमर ले लिया है, ये मैं ग्रे वॉल पे करूँगी जिससे कि उसका जो कलर है वो ढक जाए। उसके बाद ये है हमारा पेंट, तो ये मैंने यहाँ पे वाइट पेंट लिया है। उसके बाद मैंने एक कलर बॉटल ली है और ये है हमारा ब्रश। तो गाइज़ मैंने यहाँ पे एक ये लिया है कटआउट। तो गाइज़ ये मैं लेके आई हूँ फ्लावर शेप के अंदर, जिससे कि मैं वॉल पे अच्छे अच्छे डिज़ाइन बना सकूँ। तो इतना होने के बाद चलो गाइज़ इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम अपना ब्रश खोल लेते हैं। तो गाइज़ ये काफ़ी सॉफ्ट ब्रश है और ये हमारा पेंट का डब्बा गाइज़ पाँच से दस मिनट के बाद मेरे को खोला। तो गाइज़ मैंने ऑनलाइन देखा था कि कैसे इसको खोलना है। तो गाइज़ इसमें मैंने पेचकस का यूज़ किया था। तो इतना होने के बाद गाइज़ चलो उसको जल्दी से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक पेंट बना लिया है, तो मैंने इसके अंदर वाटर मिक्स कर लिया है। सो गाइज़ सबसे पहले मैंने ये ऊपर वाली वॉल पे अच्छे से कर लिया था। तो उसके बाद मैं करने वाली हुई नीचे वाली वॉल पे जहाँ पे हम इसे शूट करते हैं। तो इसके ऊपर गाइज़ मैंने कम से कम दो लेयर करी है, क्योंकि एक लेयर में अच्छे से ढक नहीं रहा था, तो इसलिए मैंने इसके ऊपर दो लेयर करी है। इतना होने के बाद गाइज़ जो ये हालत थी इसकी मेरे कमरे की वो काफ़ी हद तक बिगड़ चुकी थी, क्योंकि सारा सामान जितना मैं कर रही थी उतना बिगड़ता जा रहा था। तो इतना होने के बाद गाइज़ हालत तो बिल्कुल ख़राब हो चुकी थी, क्योंकि इसे देखने में जितना ज़्यादा ईजी लग रहा है उतना ही ज़्यादा मुश्किल है इसे करना, क्योंकि इसमें टाइम बहुत ज़्यादा कंज्यूम होता है। तो इतना होने के बाद गाइज़ आप कमरे की हालत तो देख सकते हैं। और ये हमारा जो फर्स्ट वॉल थी ये तो हमारी कंप्लीट हो चुकी थी, तो मैंने इसको सूखने के लिए रख दिया था। और गाइस शाम भी हो चुकी थी, तो हमने थोड़ा बहुत खाना खा के अपने काम में लग चुके हैं। तो इतना होने के बाद गाइज मैंने सेकंड वाली वॉल को सूखने के लिए रख दिया है और हम देखेंगे इसको सेकंड डे। तो गाइज आज सेकंड डे हो चुका है। तो गाइज मैं करने वाली हूँ अपने सामने वाली वॉल पे पेंट। सो गाइज मैं सेकंड वाली वॉल पे पेंट करने वाली थी। तो गाइज उससे पहले मैंने रात में ही प्राइमर जो था वो उस पूरी वॉल पे लगा दिया था, जैसे कि इसे सूखने के लिए कम से कम चार पाँच घंटे चाहिए थे, इसलिए मैंने इसको रात को ही लगा दिया था।
तो अब उसके बाद हम करने वाले हैं इसके ऊपर पेंट। तो इसके ऊपर मैं पेंट अप्लाई कर रही हूँ और ये हमारी जो पूरी वॉल है वो हमारी हो चुकी है डन। तो गाइस मैं अब सामने वाली वॉल के लिए और प्राइमर खरीद के लाई हूँ और उसके लिए लाई हूँ मैं रोलर। तो गाइस रोलर से ना काम जल्दी आसान हो जाता है। तो गाइस इतना होने के बाद हमारा डे थ्री हो चुका है। तो गाइस मैंने पूरे कमरे में जो है पेंट कर दिया है और ये गाइस जो मेरी अलमीरा थी इस पर मैंने पिंक कलर का पेंट कर दिया है। सो गाइस सबसे पहले मैंने ये जो सारा पेंट का प्रोसेस था वो सारा खत्म कर लिया है। अब बारी आ रही थी इस कमरे को डेकोरेट करने की। तो सबसे पहले मैंने सामने वाली वॉल पर ये जो हमारा गिटार है वो मैंने लगा दिया है। उसके बाद गाइज़ ये मेरा कैमरा है जो मैंने स्कूल टाइम पे बनाया था और इसमें सारी पिक्चर भी मेरे स्कूल टाइम की है। तो इसे भी हम सामने वाली अलमारी में लगा देंगे। तो गाइज़ इतना होने के बाद जो हमारी अलमारी थी ये तो पूरी अच्छी तरह से लग चुकी थी। तो गाइज़ अब बारी आती थी इस सारे हमारे जो फ्रेम्स थे उनकी। तो गाइज़ मैंने यहाँ पे सारे फोटो फ्रेम लगा दिए थे। तो गाइज़ मैंने सामने वाली वॉल पर थोड़े ही फ्रेम लगाए थे। तो इतना होने के बाद गाइज़ अब बारी आती थी वॉल पे डिज़ाइनिंग करने की। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कटआउट ले लिया है और उसे हम जो वॉल वाली वो होती है हमारी टेप, उसकी हेल्प से हम इसको ऊपर से लेकर नीचे तक चिपका देंगे। इतना होने के बाद जो इसका बीच वाला हिस्सा है उस पर हम अच्छे से कलर को फिल कर देंगे और उसके बाद हम इसको धीरे धीरे उतारेंगे। तो गाइज़ आप देख सकते हैं सिंपल प्रोसेस से कितने अच्छी तरह से हम वॉल पर डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका था गाइज़। तो सारा काम जो मेरा था वो कंप्लीट हो चुका है और आप सामने वाली वॉल भी देख सकते हैं कितनी अच्छी आ रही है। तो गाइज़ मैं इस पूरे कमरे में कहीं पर भी वीडियो शूट कर सकती हूँ। तो इतना होने के बाद बारी आ रही थी हमारी क्लीनिंग की। तो इतना होने के बाद मैंने जो अपनी टेबल थी वो भी अपनी सेट कर ली है। तो गाइज़ मैं सामने वाले एंगल पे उसको सेट करने वाली हूँ। तो इतना होने के बाद मैंने यहाँ पे सारे में अच्छे से जो झाड़ू थी वो लगा ली है और पोछा भी हमारे पूरे कमरे में लग चुका है। और यहाँ पे मैंने अपनी चेयर को सेट कर दिया है। उसके बाद हम यहाँ पे जो हमारा पेपर है वो बिछा लेंगे इसके ऊपर। और तो लीजिए गाइज़ बन चुका है हमारा ब्यूटीफुल सा रूम रेडी। तो गाइज़ आप देख सकते हैं कि मैंने अपना स्टूडियो कितनी अच्छी तरह से बना है। तो गाइज़ आप देख सकते हैं खुद के हाथ से ही क्रिएट करना कितना ज़्यादा मज़ेदार था। और गाइज़ में मेहनत भी पूरी लगी है। तो गाइज़ देख सकते हैं आप मेरा स्टूडियो कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है और पहले से इस पर कितनी ज़्यादा अच्छी लाइटिंग भी आ रही है। और ये है मेरे सामने वाली वॉल। तो गाइज़ ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा और बाय बाय।
हीरिए हीरिए आ, हीरिए हीरिए आ।